नमस्कार दोस्तों, YouTube channel Lakhan Mali में आप सबका बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों आज हम आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं। दोस्तों जितने भी राजस्थान के एमपी के जितने भी जो तैयारी में लगे हुए साथी हैं उन सब के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आपको हम इसमें बताने वाले हैं। आप किस प्रकार से एमपी टेट की तैयारी कर सकते हैं दोस्तों, और आप एमपी टेट की तैयारी करके आप शिक्षक बनने का जो सपना आपने पाल रखा है दोस्तों उसको आप पूरा कर सकते हैं। इसमें हम आपको बताएंगे कि आपकी तैयारी किस प्रकार की होनी चाहिए। दोस्तों आपको पता है कि तैयारी तो सभी करते हैं, लेकिन आपको एक व्यवस्थित और एक मैनेजमेंट के हिसाब से और एक साइकोलॉजी के तरीका से आप यदि तैयारी करते हैं तो निश्चित रूप से आप सफल होते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है दोस्तों। तो आप हमारे चैनल पर यदि पहली बार आए तो आपसे छोटी सी विनती जरूर करेंगे हम कि इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें दोस्तों। अभी आप सब्सक्राइब करें इसको, क्योंकि हम आने वाले समय में आप किस प्रकार से तैयारी करोगे आपके हर सब्जेक्ट की इसमें हम आपको जानकारी उपलब्ध करवाते रहेंगे। आपको इसमें मॉडल टेस्ट पेपर हम इसमें उपलब्ध करवाएंगे आपको। तो आपकी जैसे कि मुख्य रूप से आपका संस्कृत सब्जेक्ट और हिंदी सब्जेक्ट और साइकोलॉजी सब्जेक्ट को तो हम निश्चित रूप से करवाएंगे करवाएंगे। तो आप ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी ज़रूर बताएं। और अभी हमें कोई भी यदि आपका सवाल रहेगा तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। चलिए दोस्तों, हम इसमें आपको बताएंगे कि आप किस प्रकार से तैयारी कर सकते हैं। आपको एक बहुत ही अच्छा तरीका हम आपको बताएंगे, क्योंकि हमने राजस्थान के अंदर जो आरटेट दो बार हुआ है, दोनों बार हमने एग्जाम आरटेट का पा, पास किया है, अच्छे नंबर से हमने प्राप्त उसमें दोनों ही पास की हैं। उसके बाद में दो हज़ार बारह की एग्जाम में हम सेलेक्ट हो गए थे, उसके बाद में और भी कई एग्जाम में सेलेक्ट हुए हैं। लेकिन आपको बता रहे हैं कि उसमें अनुभव एक बहुत ही अहम भूमिका निभाता है दोस्तों। तो वो आपको हम बता रहे हैं कि एक तो है कि आत्मविश्वास आपका जितना मजबूत होगा आप उतने ही जल्दी सफल होने की आप उस पर रहेंगे मंजिल के पास में। तो आपका विश्वास एकदम अच्छा होना चाहिए कि आपका जिसकी तैयारी आप कर रहे हो वो आपका पूर्ण रूप से विश्वास उस पर रखो और आप बिल्कुल ईमानदारी से तैयारी करो दोस्तों। जहाँ भी आपका समय ख़राब हो रहा है उस समय को आपको बचाना है, बस यही एक आपको। और हम इसके साथ में एक छोटी सी बात है जो कि आपको बतानी है कि हर मुश्किल कल का हल होगा, आज नहीं तो कल होगा, और यदि विश्वास है अपने श्रम पर तो मरुस्थल में भी जल होगा। चलिए दोस्तों, इसके साथ ही आज का ही हम वीडियो प्रारंभ करते हैं। चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं। आज जो कि मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा प्राथमिक शिक्षक के लिए पात्रता परीक्षा 2020 होने वाली है दोस्तों। इसके फॉर्म भरे जा चुके हैं बहुत सारे जिन जो साथी हैं राजस्थान के हैं, अन्य राज्यों के जितने भी साथी हैं उन्होंने भी फॉर्म अप्लाई किया है, और जो एमपी के हैं उन्होंने भी फॉर्म अप्लाई किया है इसमें। तो इसमें बहुत सारे मतलब कैंडिडेट होंगे, लेकिन इससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बहुत सारे हमारे जो साथी हैं वो हमसे सवाल करते हैं, सर इतने सारे लोग हैं कैसे हमारा नंबर आएगा। आपके मन में भी शायद ये सवाल उठ रहा होगा कि इतनी सारी भीड़ है हमारा कैसे नंबर आएगा। लेकिन ये बात बिल्कुल ही आपकी सोचना व्यर्थ की बात है, क्योंकि भीड़ कितनी भी हो, भीड़ तो एक भीड़ होती है, उसका नाम भीड़ ही होता है। यदि आपको उससे बाहर निकलना है, तो आपको उससे हटके कुछ ऐसी तैयारी करनी होगी जो एक व्यवस्थित तरीका से होगी और एक मैनेजमेंट के हिसाब से तैयारी आपकी होगी, तो निश्चित रूप से आप सफल होंगे दोस्तों। इसमें कोई संदेह नहीं है, आपका कोई डाउट इसमें नहीं होगा, क्योंकि तैयारी सभी करते हैं लेकिन मैनेजमेंट और एक टाइम टेबल के हिसाब से, क्योंकि तैयारी टाइम टेबल के बिना यदि आप तैयारी करते हो तो अंधेरे में तीर चलाने के समान होता है दोस्तों। इसलिए आपका टाइम टेबल फिक्स होना चाहिए। आपको हम बता भी देंगे टाइम टेबल किस प्रकार से आपको सेट करना है, आप किस प्रकार से आप तैयारी करेंगे टाइम टेबल के हिसाब से, और आपको कौन से सब्जेक्ट को ज़्यादा फोकस करना होगा, आप किस सब्जेक्ट से आप ज़्यादा नंबर ला सकते हो, कौन सा सब्जेक्ट आपको ज़्यादा पढ़ना चाहिए और किसको ज़्यादा अच्छे से समझना चाहिए, क्योंकि आप कहाँ से कितने नंबर ला सकते हो, ये एक ट्रिक होती है, ये एक प्रकार से व्यवस्था होती है हमारी, मैनेजमेंट का ये सिस्टम होता है हमारा। तो ये सब आपको हम बताएंगे इसमें, ये हम अनुभव के आधार पे आपको सारी चीज़ बताएंगे। जो हमने किया है वो आप भी करेंगे तो निश्चित रूप से आप भी सफल होंगे दोस्तों, यही हम चाहते हैं और इसी उम्मीद के साथ में ये आगे हम आपको बताते हैं। जैसे कि ऑनलाइन आपने फॉर्म कर दिया, ऑनलाइन आपका हो चुका है। परीक्षा संचालन का नियम इसमें आपको पता है, इसमें आपको बहुत सारी चीज़ हम बताएंगे कि बहुत सारे साथी हैं जो इसमें पात्रता नहीं रखते हैं और कौन-कौन सी पात्रता होती है उसके बारे में भी हम आपको इसमें चर्चा करेंगे। जैसे एग्जाम की बात है तो एग्ज़ाम आपकी बहुत दूर नहीं है। एग्ज़ाम का आपका समय रहेगा दोस्तों अप्रैल में, यानी कि 25 अप्रैल 2020 में आपकी एग्ज़ाम होगी एमपी टेट की। तो आप ये मानो कि आपके पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है। आप ये मान लो आपके पास फरवरी का टाइम रहेगा, फरवरी फरवरी मार्च और अप्रैल, यानी कि आपके लगभग तीन महीने के जो आसपास का जो समय है उसी के अंदर आपको तैयारी करनी है दोस्तों। आपके मतलब तैयारी के जो सब्जेक्ट हैं, आपका जो मैटर है वो बहुत सारा है आपके पास, तो आपको इसको तीन महीने के हिसाब से आपको डिवाइडेशन करना है कि किस प्रकार से आप ये सारी चीज़ तीन महीने में पढ़ सकते हैं और आप कैसे इसको डिवाइड करें कि आप तीन महीने में कौन सी चीज़ को ज़्यादा फोकस करें, किस चीज़ को आप ज़्यादा करें। बहुत सारे हमारे साथी हैं जो बहुत ज़्यादा मतलब टेंशन में रहते हैं, पता नहीं कैसे तैयारी करें, इतना सारा मैटर कैसे हम पढ़ें। तो आपको एक व्यवस्थित तरीका हम बताएंगे इसमें कैसे आप तैयारी कर सकते हो और निश्चित रूप से आप सफल होंगे, इसमें कोई संदेह आपको नहीं रहेगा। क्योंकि देखिए इसमें आपको हम बताते हैं कि एक तो इसमें हो गया आपका कि एग्जाम का है, पच्चीस अप्रैल की एग्जाम रहेगी, दो पाली में एग्जाम रहेगी आपकी, एक तो फर्स्ट रहेगी और एक सेकंड पारी में आपकी एग्जाम रहेगी। तो ये तो कोई खास इंपॉर्टेंट बात नहीं है इसमें। तो इसमें कुछ और निर्देश हैं जो आप पढ़ लेंगे। इसमें टिप्पणी में दे रखा है कि अभ्यर्थी का आधार पंजीयन अनिवार्य है, ये सारी चीज़ आपको इसमें ध्यान रखने वाली बात है, ये आपको देखना है इसमें। इसके द्वारा है कि बोर्ड द्वारा आयोजित परीक्षाओं में मूल फोटोयुक्त पहचान पत्र लाना अनिवार्य होगा, ये आपको ध्यान रखना है जब भी आप एग्जाम में जाओगे। मूल फोटोयुक्त पहचान पत्र के रूप में आप अभ्यर्थी मतदाता पहचान पत्र, पैन कार्ड है, आधार कार्ड है या ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट में से कोई भी एक मान लो उसमें से आप ले जा सकते हैं, एक को चयनित कर सकता है। मूल फोटोयुक्त पहचान पत्र के अभाव में अभ्यर्थी परीक्षा में सम्मिलित होने से वंचित किया जा सकता है, यानी किया जाएगा। ऐसे कई बार केस हो चुका है, कई मतलब बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको इसमें वंचित भी कर दिया गया है। तो आप ऐसी मतलब समस्या क्यों उत्पन्न करें अपने आप से, तो आप पहले से ये सारी चीज़ें आपको लेकर जानी है। अभ्यर्थी को नियम पुस्तिका में विनिश्चित मूल परिचय के अतिरिक्त में अपना आधार कार्ड, ई आधार कार्ड या आधार कार्ड की छाया प्रतियां, आधार नंबर या आधार वीआईडी की जानकारी लाना अनिवार्य है।
परीक्षा में प्रवेश के समय एवं परीक्षा के दौरान बहुस्तरीय जो बायोमेट्रिक सत्यापन अनिवार्य होता है तो वो वहाँ आपको बता दिया जाता है। अब परीक्षार्थियों को परीक्षा में रिपोर्टिंग समय तक परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति होगी। इसके पश्चात में विलंब से आने वाले अभ्यर्थियों को प्रवेश की पात्रता नहीं होती है। इसीलिए आपको ये ध्यान रखना है कि समय से पहले अपने सेंटर पर आपको पहुँच जाना है। परीक्षा कक्ष में electronic device, mobile phone, calculator, lock tablet and नकल पर्चा आदि इत्यादि ले जाना आपको पूर्ण वर्जित है। तो ये वो सामान्य सी बात है, कोई इसमें बहुत खास बात नहीं है। कोई भी आवेदन, ऑनलाइन आवेदन पत्र क्रमांक के द्वारा ही ऑनलाइन परीक्षा हेतु अभ्यर्थी अपना प्रवेश पत्र प्राप्त कर सकते हैं, इसलिए वो आपको संभाल कर रखना है, उसको याद रखना है आपको। मोबाइल में आप फीड करके रख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सभी अभ्यर्थियों का मध्य प्रदेश राज्य के रोजगार कार्यालय के अंदर भी आपका पंजीयन होना अनिवार्य है। तो ये आपने फॉर्म भरा होगा तब आपका ये ई मित्र वाले ने कर दिया होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। परीक्षा केंद्र पर आवेदक को काला बाल पेन, पॉइंट पेन तथा परीक्षा हॉल में प्रवेश हेतु मंडल की वेबसाइट से डाउनलोड किए गए आपके प्रवेश पत्र लाना अनिवार्य होगा। किसी भी अभ्यर्थी परीक्षार्थी को परीक्षा प्रारंभ होने के पश्चात परीक्षा समाप्ति तक परीक्षा कक्ष छोड़ने की अनुमति नहीं होगी। आवेदन पत्र भरते समय उम्मीदवारों के किसी भी प्रमाण पत्र का परीक्षण पीईबी द्वारा नहीं किया जाता है। अतः कंप्यूटर आधारित ऑनलाइन परीक्षा में उम्मीदवारों की पात्रता पूर्ण पूर्णतः प्रावधिक होती है, यानी कि प्रोविजनल होती है। तो ये कुछ इम्पोर्ट महत्वपूर्ण बात थी। अब इसके अंदर आपको जो बहुत ही इम्पोर्टेंट जो बातें हैं वो अभी आपको हम बता रहे हैं, यानी कि इसमें बहुत सारे ऐसे हमारे साथी हैं जो कि इसमें अपात्र घोषित हो जाते हैं। तो इसमें कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो पात्रता से संबंधित हैं, तो इसमें आपको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है वो आपको इसमें बता रहे हैं। निःशुल्क अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 के अंतर्गत राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा जारी किए गए दिशा निर्देश के अनुसार उक्त पात्रता परीक्षा का आयोजन किया जाना है। तो इसके बाद में आपको जो चीज़ है जैसे कि पद का इसमें आपका विवरण आपको पता है कि ये प्राथमिक शिक्षक के लिए है, ठीक है। अब इसमें बीएड वालों ने भी फॉर्म भरा है तो उनको भी अनुमति मिली है इसमें, लेकिन विशेष रूप से ये प्राथमिक शिक्षक के लिए है। और आवेदन पत्र निर्देश पुस्तिका में प्रोफेशनल एग्जामिने एग्जामिनेशन बोर्ड भोपाल एवं विभाग के निर्देशानुसार होगा इसमें, तो भोपाल बोर्ड है इसके अंदर। परीक्षा केंद्र आपका उसमें प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड भोपाल के निर्देशानुसार ही होगा। निर्धारित शैक्षणिक योग्यता आपको पता ही है कि कम से कम 50% अंकों के आधार पर हायर सेकेंडरी और इसके समकक्ष का प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्ष का डिप्लोमा होना अनिवार्य है। यदि वो डिप्लोमा नहीं है तो आप इसके योग्य ही नहीं हैं। तो ये सारी चीज़ें निर्देश आप पढ़ लेंगे, इसमें कोई ऐसी इंपॉर्टेंट बात नहीं है। लेकिन आज जो इम्पोर्टेंट बात जिस वीडियो को हम बनाने का मकसद है वो बना रहे हैं हम, वो चीज़ आपको हम बता रहे हैं इसमें। जैसे कि ये आपका हो गया शिक्षक पात्रता परीक्षा में अर्ह होने के लिए प्रवर्गवार न्यूनतम अंकों का प्रतिशत निम्नलिखित अनुसार होगा। तो इसके अंदर जैसे कि 50% है और 60% है, यानी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़े वर्ग और दिव्यांग व्यक्ति जो होंगे <clears throat> उनके लिए इसमें बताया कि आपको 50% चाहिए और अन्य के लिए 60% इसमें अनिवार्य किया है। तो ये इसके अंदर होना चाहिए।
इसके बाद में और भी इसमें कुछ बातें हैं जो कि आप इसमें देख लेंगे, जैसे कि पात्रता परीक्षा में अर्हकारी अंक प्राप्त करने मात्र से नियुक्ति हेतु कोई दावा नहीं किया जा सकेगा, क्योंकि इसमें तो आपकी कट ऑफ निकलती है और कट ऑफ के आधार पर आपका नंबर आना चाहिए, तो उसी के आधार पर आपका इसमें नंबर आता है। अब इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको बता देते हैं, उसके बाद में हम डिटेल से बात करेंगे आपको तैयारी किस प्रकार से करनी है, कौन से टॉपिक से आपको क्या अध्ययन ज़्यादा करना है, किस में से आप नंबर ज़्यादा ला सकते हो। इसमें है कि आवेदक को भाषा एक और भाषा दो के विकल्प में से अलग अलग विषय चयनित करना होगा, तो आपको अलग अलग विषय इसमें चयन करना होता है। प्रश्न पत्र में जैसे कि पेडागोजी, एक तो पेडागोजी से संबंधित प्रश्न होते हैं, एक भाषा फर्स्ट और एक भाषा सेकंड, और गणित एवं पर्यावरण अध्ययन के पृथक पृथक आपके तीस तीस प्रश्न होंगे। तो आपके ऐसे करके आपका एक दो तीन चार और पाँच, यानी कि पाँच पार्ट हो गए, पाँच तिया के पंद्रह, तो आपका मतलब हो गया कि डेढ़ सौ प्रश्न आपके आने वाले हैं, ठीक है ना। प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा में भाग लेने वाले आवेदक जो निर्धारित शैक्षिक योग्यता अर्जित करने की परीक्षा के अंतिम वर्ष में प्रवेशरत हैं, जो आपके लास्ट ईयर में चल रहे हैं, भी पात्रता परीक्षा में बैठने हेतु मान्य होंगे। तो वो विद्यार्थी भी बैठ सकते हैं जो आपके लास्ट ईयर में चल रहे हैं, इसमें उनको कोई दिक्कत नहीं है। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि आवेदन करने हेतु अभ्यर्थी की न्यूनतम आयु एक जनवरी 2020 को 21 वर्ष हो जानी चाहिए। ये आपको स्पष्ट रूप से अच्छे से आपको समझनी है इस बात को। शिक्षक पात्रता परीक्षा का नाम मध्य प्रदेश प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा, ये आपका नाम है। इसकी वैधता अवधि परीक्षा परिणाम जारी होने के दिनांक से दो वर्ष रहेगी, यानी कि इसकी जो वैलिडिटी रहेगी वो सिर्फ दो वर्ष तक रहेगी, उसके बाद में ये खत्म हो जाती है और फिर अगली आपको तैयारी उसकी करनी होती है। अब देखिए इसमें आपको जो सबसे इम्पोर्टेंट है जिसकी हम बात आपको बताने वाले हैं आज, और आज हमारा जो मुख्य जो वीडियो बनाने का जो हमारा मकसद है वो आज का ये है कि प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 हेतु परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम, आपकी किस प्रकार से आप तैयारी करेंगे, आपका पाठ्यक्रम क्या होगा, आप किस पाठ्यक्रम में से किस चीज़ को ज़्यादा आप पढ़ करके इसमें नंबर ज़्यादा ला सकते हैं, तो वो चीज़ आपको इसमें देखनी है। देखिए सबसे पहले इसमें बात यह है कि आपको कुछ मुख्य बातें हैं जिनको ध्यान में रखना होता है। इसकी आपकी जो एग्जाम होगी इसमें आपको डेढ़ सौ प्रश्न होंगे दोस्तों, ठीक है, यानी पात्रता परीक्षा में कुल डेढ़ सौ प्रश्न होंगे और डेढ़ सौ अंकों का इसमें एक प्रश्न पत्र होता है। परीक्षा की अब नहीं सॉरी ढाई घंटे की होगी, आपको इसमें दो घंटा और तीस मिनट का समय मिलता है। इसमें प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, ठीक है। जब एक अंक का होगा तो आपको पता है कि डेढ़ सौ प्रश्न हैं और डेढ़ सौ ही आपके अंक होंगे, तो डेढ़ सौ नंबर के आपके डेढ़ सौ सवाल आने वाले हैं और आपको करना होगा इसको ढाई घंटे के अंदर। अब आपको ये ध्यान रखना है कि ढाई घंटे में आपको ये सवाल सॉल्व करने हैं, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। ये बहुत सारे हमारे जो साथी होते हैं उनको समस्या आती है, उनकी दिक्कत क्या होती है कि आ, समय उनका कई बार कम पड़ जाता है, तो कम ऐसा समय कम पड़ जाता है तो उसको आप मैनेज करना है, आपको उसी हिसाब से आपको मैनेज करके आपको रखना है। तो आपका ये देख लो कि एक मिनट आपको समय है तो एक मिनट में आपको एक सवाल करना होगा। तो ऐसे करके आप देखेंगे तो बहुत ही मतलब पर्याप्त समय है आपके पास, ऐसा कम समय नहीं है।
अगला है कि पात्रता परीक्षा के सभी प्रश्न बहुविकल्पीय होंगे इसमें, तो विकल्पात्मक प्रश्न आपके ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे जिनके चार विकल्प होंगे और एक विकल्प आपको सही करना होता है। तो ये एक सामान्य सिंपल सी बात है। अब इसके अंदर जो सब्जेक्ट का डिवाइडेशन है वो किस प्रकार से है उसको भी हम जान लेते हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इसके आधार पर आपको बताएंगे किस प्रकार से आपको तैयारी करनी है, जो कि आज आपका ये मेन टॉपिक हम आज बता रहे हैं। देखिए देखिए तो सबसे पहले इसके अंदर आपको देख पा रहे हैं आप, जैसे कि देखिए इसके अंदर आपको देख रहा है, इसमें जो मुख्य है एक तो आपके इसमें एक पार्ट, सबसे पहला पार्ट है बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, ठीक है ना। इसमें आपके तीस सवाल आने वाले हैं जो कि तीस मार्क्स के आपके होंगे। उसके बाद में सेकंड पार्ट आपका होगा लैंग्वेज फर्स्ट। अब लैंग्वेज फर्स्ट में आप क्या लेते हैं ये आपके ऊपर निर्भर करता है। आप हिंदी, संस्कृत, आप जो भी लैंग्वेज लेंगे वो आपकी यहाँ पर आएगी। जैसे कि आपने संस्कृत ली, ठीक है, या आपने हिंदी ली, तो जो भी आपकी लैंग्वेज होगी वो लैंग्वेज यहाँ पर आ जाएगी। उसके आपके तीस सवाल होंगे। उसके बाद में है अगला भाषा टू, यानी कि सेकंड लैंग्वेज जो आप लोगे उसके भी तीस प्रश्न आपके होंगे और ये तीस तीस नंबर के आपके होते हैं। उसके बाद में आपका चौथा पार्ट जो रहेगा वो मैथमेटिक्स का रहेगा, गणित का रहेगा। इसमें भी आपके तीस प्रश्न आते हैं जो तीस नंबर के होते हैं। उसके बाद में पांचवा और लास्ट जो है पर्यावरण अध्ययन का है। ये दोस्तों आपका प्राथमिक वाला है तो एनवायरनमेंट स्टडी है, तो ये आपका सभी के कॉमन रहेगा ये तो, क्योंकि ये मुख्य रूप से प्राथमिक टीचर के लिए एग्जाम है आपका, लेकिन बीएड वाले भी इसमें सम्मिलित हो रहे हैं, तो आपके सबके कॉमन ही रहेगा, अलग अलग इसमें कुछ भी नहीं आएगा। ये सारी चीज़ें आपको सबको करनी होंगी। अब ये तो आपके सामने दिख रहा है, जैसे कि आपको इसमें बाल विकास यानी कि साइकोलॉजी जो है, child development and the pedagogy से संबंधित आपके तीस प्रश्न होंगे और लैंग्वेज फर्स्ट और सेकंड आपके तीस तीस नंबर की होगी और गणित आपके तीस नंबर की होगी, पर्यावरण अध्ययन आपका तीस नंबर का होगा। अब इसमें आपको करना क्या है, कैसे आप तैयारी करेंगे, आप किस प्रकार से इसमें आप कौन सी चीज़ में से आप ज़्यादा नंबर ला सकते हैं, ये चीज़ आपको सोचने समझने की है। इसमें आपको और एक दो चीज़ें हैं इसमें देखिए, जैसे कि कुछ इम्पोर्टेंट जानकारी है जो कि आपको इसमें ध्यान रखनी है। जैसे कि प्रश्नों की प्रकृति एवं स्तर, आपको पता है कि स्टैंडर्ड जो आपका रहेगा परी, जो परीक्षा का वो आपका बहुत ज़्यादा नहीं रहेगा। तो बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के प्रश्न जो हैं वो छः से ग्यारह वर्ष आयु समूह के शिक्षण एवं सीखने के शैक्षिक मनोविज्ञान पर आधारित होंगे। तो ये आपको एक हिंट है एक प्रकार से। और जो विशिष्टताओं की समझ, आवश्यकता, विभिन्न प्रकार के शिक्षार्थियों का मनोविज्ञान और शिक्षार्थी के साथ में संवाद और सिखाने हेतु अच्छे फैमिलिटेटर की विशेषता एवं गुणों पर आधारित होंगे। यानी कहने का मतलब यह है कि आप इसमें जितने भी सवाल आते हैं वो ज़्यादातर आपके व्यवहारिक सवाल होते हैं, तो आपको इसमें रटने से ज़्यादा समझना होता है, यानी कि आप समझकर ही इसमें सवाल सही कर सकते हैं। क्योंकि आपको पता है कि आज जितने भी सवाल, जितनी भी एग्जाम होती है वहाँ पर जितने भी पेडागॉजी के, साइकोलॉजी के जो सवाल होते हैं वो सारे के सारे आपके व्यवहारिक सवाल होते हैं। तो आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट को समझना होता है, अच्छे से आपको इसको समझ कर ही आपको करना होता है। प्रश्न को आपको एक नहीं दो दो बार पढ़ना होता है, तीन बार पढ़ो, जब तक आपको समझ में नहीं आएगा तब तक आपको उसका आंसर नहीं करना है, क्योंकि आपको समझ में सवाल नहीं आया तब तक आप आंसर कैसे कर सकते हो, ये बात आपको समझनी है। आगे इसमें विशेष बात है ये है कि लैंग्वेज फर्स्ट के प्रश्न आवेदन पत्र में चुनी गई भाषा के माध्यम में प्रवाहिता पर आधारित होंगे, तो इसमें कोई आपकी बड़ी बात नहीं है। और सेकंड भाषा में, भाषा सेकंड में भाषा एक से पृथक होगी, जो कि बिल्कुल होगी। आवेदक आवेदन पत्र में जैसे कि हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत और उर्दू में से कोई भी भाषा चुन सकेंगे, यानी कि भाषा सेकंड के अंदर आप भाषा जो सेकंड होगी उसमें हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू में से कोई भी भाषा चुन सकेंगे। आवेदन पत्र में चुनी गई भाषा के प्रश्न ही आपके पूछे जाएंगे। भाषा सेकंड के प्रश्न भाषा के तत्व, संप्रेषण समझाने की क्षमता पर आधारित होंगे, तो इसमें ऐसी कोई बात नहीं है। गणित, पर्यावरण के जो प्रश्न है वो विषय की अवधारणा, समस्या समाधान और पेडागोजी समझ पर आधारित होंगे, यानी कि आपके गणित तो इससे संबंधित, गणित से संबंधित भी आपके क्या है शिक्षण विधियाँ आती हैं, पेडागोजी के सवाल इसमें आते हैं, तो वो भी आपको इसमें समझने होते हैं। प्रश्न पत्र में प्रश्न मध्य प्रदेश राज्य की कक्षा एक से पाँच के प्रचलित पाठ्यक्रम और पाठ्य पुस्तकों के टॉपिक्स पर आधारित होंगे, लेकिन इनकी कठिनाई स्तर एवं संबद्धता हाई स्कूल स्तर तक की हो सकती है, उक्त ये आपको इसमें बताया गया है। यानी कि कुल मिला के ये है कि जो एमपी के अंदर जो आपका पाठ्यक्रम चलता है पहली से पाँचवीं तक का, उनसे संबंधित टॉपिक्स इसमें होंगे, लेकिन स्टैंडर्ड आपका हाई स्कूल का हो सकता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। अब इसमें तैयारी का आपका है मेन इंपॉर्टेंट कि आपको तैयारी किस आधार पर करनी है, किस प्रकार से आपको रणनीति बनानी है, किस प्रकार आप तैयारी करके आप इसमें सफल हो सकते हैं, इस बात पर आप आपको थोड़ी सी चर्चा करते हैं। जैसे कि सबसे पहले इसमें तीस प्रश्न आपके पेडागोजी के आ रहे हैं दोस्तों। तो पेडागोजी का आपको पता है कि पेडागोजी यानी कि साइकोलॉजी, चाइल्ड डेवलपमेंट और पेडागोजी, आपको इसमें जितनी भी टॉपिक्स हैं, आप टॉपिक्स को जैसे कि मान लो सात टॉपिक हैं, ये सात टॉपिक हैं या मान लो आठ टॉपिक हैं या आपके नौ टॉपिक हैं, कैसे आपको तैयारी करनी है, किस प्रकार व्यवस्थित तरीका से आपको तैयारी करनी है वो आपको बता रहे हैं इसमें। तो आपके कोई भी टॉपिक हो, जैसे कि मान लो आपका कोई भी विकास, अधिगमकर्ता का विकास है और व्यक्तित्व वगैरह, जो भी आपके टॉपिक चलते हैं सात आठ पाँच छः चार, जो भी टॉपिक चलते हैं उनको आप डिवाइड कर लीजिए। और आपके पास जितना भी समय है, जैसे कि तीन माह का समय है आपके पास, उसके आधार पर आप डिवाइडेशन कर लीजिए कि आपका समय मतलब इतना है और आपके पास टॉपिक इतने हैं, तो आपका कितने दिन में आपका ये कंप्लीट हो जाएगा, उसी हिसाब से आपको डिवाइड करके फिर आपको तैयारी करनी है। यानी कुल मिला के ये कि आपका जितना समय आपके पास बच रहा है उस समय के बीच में आपका एक नहीं दो तीन बार आपका सिलेबस हो जाना चाहिए। उस प्रकार से आप डिवाइडेशन करके चलेंगे तो आपका निश्चित रूप से आप सफल हो जाएंगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। क्योंकि जो बाल विकास और शिक्षा शास्त्र जो आपका टॉपिक है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत ज़्यादा खास टॉपिक है आपका ये, क्योंकि यहाँ से आप प्लस हो सकते हो, बाकी लोगों से आप प्लस हो सकते हो यहाँ पर, यदि आपने इसको ढंग से समझा और समझ करके आपने यदि इसको हल किया तो।
क्योंकि इसमें रटने वाला बहुत कम मैटर आपके आता है, आपको पता है। व्यवहारिक चीज़ें इसमें अधिकतर चीज़ें आजकल व्यवहारिक चीज़ें पूछी जाती हैं, समझ के आधार पर, अधिगम के आधार पर, समझ आपकी लर्निंग प्रोसेस के आधार पर इसमें सवाल पूछे जाते हैं। तो इसलिए आपको इसको अच्छे से समझना होगा, हर टॉपिक को समझना होगा। दोस्तों हम हमारे चैनल पर इससे, इससे संबंधित आपकी यूपी टेट है, आर टेट है, सी टेट है, रीट है, इससे संबंधित आपको हम बाल विकास से संबंधित और हिंदी और संस्कृत से संबंधित आपको प्रैक्टिस सेट और प्रश्न आपको हम प्रश्नावली डाला करेंगे, उसमें आप प्रश्न हल कर सकते हैं और आपका अभ्यास और प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो हमारे चैनल पर आप वॉच करते रहिए, हमारे चैनल को देखते रहिए, इसको सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें, कमेंट लाइक शेयर जरूर करें इसको, क्योंकि इस पर हम आपको इंपॉर्टेंट जानकारी ये लेकर आते रहेंगे और ऐसी वीडियो हम आपको हमेशा बनाते रहेंगे। तो आपकी सफलता इसी में है कि आप इसको अच्छे से मैनेजमेंट के साथ में तैयारी करें, निश्चित रूप से आप सफल होंगे। अगला है जैसे आपकी भाषा फर्स्ट है, तो भाषा फर्स्ट में आपकी चाहे कोई भी हो, तो भाषा फर्स्ट में और भाषा सेकंड है, तो सेकंड भाषा में आपने कौन सी लिया उसकी आपको तैयारी करनी है। तो दोस्तों जैसे कि मान लो कोई संस्कृत वाला है और हिंदी है, तो संस्कृत आपके पास मान लो सब लैंग्वेज है, तो आप संस्कृत में बहुत अच्छे नंबर ला सकते हो। यानी कि भाषा की बात करें तो सबसे ज़्यादा अंक प्रदान करने वाली भाषा संस्कृत भाषा मानी जाती है, तो आप संस्कृत में सबसे ज़्यादा नंबर ला सकते हो भाषा के अंतर्गत। तो आप संस्कृत के अंदर, क्योंकि आपको पता है कि लिमिटेड सब कुछ होता है, इसमें सारी चीज़ें आपको फिक्स इसमें पता रहती हैं, आपकी लैंग्वेज में क्या-क्या इसमें आने वाला है, कौन से आपकी चीज़ें इसमें पूछी जाने वाली हैं आपको पता है। तो इसमें बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड कुछ होता नहीं है, तो आपको इससे संबंधित भी हम वीडियो बनाएंगे, तो वो भी आपको यूट्यूब पे हमारे चैनल पर मिल जाएंगे, तो उसकी भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो कुल मिला के आपको लैंग्वेज की जब बात आती है तो लैंग्वेज में आपको संस्कृत है, जैसे हिंदी है, तो इनमें आप अच्छे नंबर ला सकते हो। तो इनकी तैयारी आपको अच्छे से करनी है और इसमें आपके जितने भी टॉपिक है उनको डिवाइड कर लो आप, जैसे कि आपके पंद्रह टॉपिक हैं, बीस टॉपिक हैं, तो उनको आप कर लो कि भाई मेरे को एक दिन में दो टॉपिक करने हैं, एक दिन में एक टॉपिक करना है और संडे का दिन आपको खाली रखना है, इसमें कोई टॉपिक आपको नहीं करना है। आपने शनिवार तक जितने भी आपने पढ़ लिया है उसको आपको रिवाइज करना है संडे के दिन, ऐसे आप तैयारी करेंगे। ऐसे ही आपको गणित का है। अब गणित एक ऐसा सब्जेक्ट है दोस्तों, इसमें अधिकतर को डर लगता है और इसमें कमज़ोरी भी हमारे हम रहते हैं। तो इसके इसके लिए आप करेंगे क्या, इसमें आपको अभ्यास चाहिए बहुत ज़्यादा से ज़्यादा। तो आप इसमें रफ कॉपी में आप अभ्यास करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, जितनी आप प्रैक्टिस करोगे, जितने ज़्यादा आप इसको सॉल्व करोगे, क्योंकि इसमें जीके की तरह रटना समझना इतना वो नहीं है, इसमें आपको सॉल्व करना है, आपको इसमें लर्निंग बाय डूइंग आपको कर कर के देखना है, इसमें समझ समझ करके आपको करना है। और जो बिल्कुल अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं, आप सक्सेस होना चाहते हैं, सफल होना चाहते हैं और निश्चित रूप से नौकरी लगना चाहते हैं, तो गणित की तैयारी आपको करनी है। तो आप स्टार्टिंग करो। यदि गणित आप गणित की आप गणित में आपको कमज़ोर हैं आप और आपको बहुत कम गणित आती है, तो निश्चित रूप से आपको तैयारी कैसे करनी है, शून्य जीरो से तैयारी करनी है। यानी कि आप छोटी क्लास की किताबें लीजिए पहले तो, जैसे कि चौथी, पाँचवीं, छठी, सातवीं, इनकी आठवीं क्ला, क्लास की आप पुस्तक ले लो और उन पुस्तकों से आप स्टडी करना चालू करें। उसमें जो भी इंपॉर्टेंट लगे उसको आप अलग से एक रजिस्टर में नोट करते जाएं, उसके बाद में आप गाइड बाद में पढ़ें।
और एक गाइड लेना चाहे तो आप एक लक्ष्य की गाइड ले लें, उसको आप अध्ययन करते रहें। पर्यावरण अध्ययन है तो इसमें कोई खास बात नहीं है, इसको आप कोई भी पढ़ सकते हो और इसमें अच्छे से नंबर आप ला सकते हो, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो आप कुल मिला के ये कि पर्यावरण इतना कठिन सब्जेक्ट नहीं है, लेकिन गणित पे आपको बहुत ज़्यादा फोकस रखना है और एक साइकोलॉजी पर आपको बहुत ज़्यादा फोकस रखना है। ये दो ऐसे सब्जेक्ट हैं जहाँ से आप नंबर ला सकते हैं, अच्छे नंबर आप ला सकते हैं, क्योंकि ये चीज़ ऐसी है जो ज़्यादातर की कमज़ोर होती हैं। तो आपकी ये चीज़ जो बची हुई है इनमें आप प्लस नहीं कर सकते, क्योंकि ये तो कॉमन है सबके लिए, इनमें इनमें तो लगभग बराबर से नंबर आते हैं, बहुत ज़्यादा डिफरेंस आप नहीं कर सकते इस चीज़ में, तीन सब्जेक्ट में। लेकिन आप बहुत ज़्यादा डिफरेंस कर सकते हैं अच्छे से, आप केवल दो ही जगह से, एक तो आपका pedagogy, child development and pedagogy, और दूसरा है आपका गणित सब्जेक्ट। ये दोनों ऐसे सब्जेक्ट हैं आपके जो आपको सफल बनाने में कामयाब, आपको कामयाब करने में, आपको सफलता दिलाने में आपके लिए ये सहायक होंगे। तो ये दोनों ही आपके जो सब्जेक्ट हैं इन पर आपको बहुत ज़्यादा फोकस रखना है, क्योंकि ये आपके लिए सफलता दिलाने वाले सब्जेक्ट हैं। क्योंकि ये बहुत ही मतलब इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट इसलिए हैं क्योंकि ये अधिकतर के कमज़ोर होते हैं और यहाँ अधिकतर में यहाँ पर अधिकतर को दिक्कत भी आती है। तो आप इसी तरह से आप तैयारी करेंगे और किसी भी तरह की आपको समस्या आती है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि इससे जुड़े हुई वीडियो हम हमारे चैनल पर लेकर आते रहेंगे दोस्तों। तो आपको जो बातें बताई हैं उनको आप थोड़ा देखेंगे, अच्छे से समझेंगे और आप एक व्यवस्थित तरीका से एक अच्छा शेड्यूल आप बनाएंगे और आप टाइम टेबल बना के फिक्स करके आप तैयारी करेंगे तो निश्चित रूप से आप सफल होंगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो इन्हीं शुभकामनाओं के साथ में आप तैयारी में जुट जाइए, लग जाइए और आपकी एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है, आने वाली है। तब तक के लिए आप, आप ये वीडियो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तब तक के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।